दीपावली पर आमजन को शुद्ध खाद्य सामग्री मिले इसके प्रदेश भर में लिए चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से लगातार निगरानी रखी जा रही है, जिससे खाद्य सामग्री विक्रेता मिलावटी सामग्री नहीं बेच सकें। शुद्ध आहार मिलावट पर वार अभियान के तहत चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग द्वारा खाद्य पदार्थों के नमूने भी लिए जा रहे हैं। इसी क्रम में खाद्य सुरक्षा आयुक्त और जिला कलेक्टर डा रविंद्र गोस्वामी के निर्देश पर मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डा जगदीश सोनी ने बताया कि कोटा में दिवाली के पहले शुद्ध आहार मिलावट पर वार अभियान चलाया हुआ है। इसके तहत लगातार कोटा व कोटा के शहरी क्षेत्रों में सघन कार्यवाही की गई। बुधवार को टीम ने कोटा शहर में विभिन्न क्षेत्रों में सघन निरीक्षण करते हुए कोटड़ी क्षेत्र के बीकानेरी रसगुल्ला काना से मिल्क केक, बर्फी, मलाई बर्फी, काजू कतली का नमूना लिया। तलवंडी स्थित जैन मिल्क प्रोडक्ट से दूध, पनीर, मावा, घी, मिल्क केक, क्रीम का नमूना लिया। कोटा जंक्शन स्थित शिव अग्रवाल मिष्ठान भंडार से मिल्क केक, मलाई बर्फी, खोपरा बर्फी, बालूशाही, दिल्ली स्वीट सेंटर से मिल्क केक, मलाई बर्फी, मावा पेड़ा, chocolate roll, Ratanlal and sons से मिल्क केक, मलाई बर्फी, चॉकलेट रोल, नुक्ती लड्डू, शर्मा मिष्ठान भंडार से मलाई बर्फी, बेसन लड्डू, रसगुल्ला, गुलाब जामुन का नमूना लिया। आर्य समाज रोड स्थित खंडेलवाल मिष्ठान भंडार से गुलाब जामुन एंड मिल्क केक का नमूना लिया। निरीक्षण किए गए सभी प्रतिष्ठानों को साफ सफाई रखने को पाबंद किया, फूड लाइसेंस लटकाकर रखने की हिदायत दी, एन ताज़ा मिठाइयों विक्रय करने एन मिठाइयों में कलर का उपयोग सीमित मात्रा में ही करने को पाबंद किया गया। चल प्रयोगशाला द्वारा कोटा जंक्शन क्षेत्र चौदह प्रतिष्ठानों की जांच कर चौवालीस नमूनों की जांच की गई। टीम में खाद्य सुरक्षा अधिकारी चंद्रवीर सिंह जादौन, संदीप अग्रवाल शामिल रहे।